जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ दोस्तों, सात बज के बावन मिनट हुई है अभी। ये देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा seven point fifty two A M. एक दिसंबर का दिन आज, एक तारीख है दिसंबर की, और बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो, इसलिए आज मैं मोबाइल से नहीं बना के आपको लैपटॉप से बना रहा हूँ ताकि डिटेल दिखा सकूँ, समझा सकूँ क्या हुआ क्या नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप स्किप करोगे तो बहुत तकलीफ में आ जाओगे। प्लीज़ स्किप मत करना इसको, बिल्कुल भी स्किप करके मत देखना, भले ही आपको बाथरूम में बैठ के देखना पड़े, लेकिन इसको देखना पूरा, ठीक है। तो जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। Let's start. आज पहला तो नवंबर महीना ख़त्म हो चुका है और दिसंबर महीने की नई सीरीज स्टार्ट हो रही है और दिसंबर मंथ भी आज स्टार्ट हो रहा है। और नवंबर एक धमाकेदार तेजी वाला मंथ रहा, इसमें कोई डाउट नहीं है। नवंबर में हम लोग यहाँ से अठारह आठ सौ सैंतीस से यहाँ तक ट्रेवल किए, लगभग हम ऑल टाइम हाई पे आ गए। एंटायर नवंबर मंथ ये रैली हुआ है। अगर आप देखो तो इसमें एक आध दिन गिरावट के भी रहे, लेकिन मैक्सिमम टाइम मार्केट ने खींचा और अब हम यहाँ पहुँच गए। From this level November series start हुई थी, तब ये लो बना था अक्टूबर की सीरीज का लास्ट डेट को, छब्बीस अक्टूबर को, छब्बीस अक्टूबर। अब आ जाइए, बहुत सारी चीज़ें आ चुकी है, इसलिए मैं आज आपको डिटेल। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग जीडीपी के आंकड़े आ गए। जीडीपी के आंकड़े बहुत ही रोबस्ट आए, 7.6 एक्सपेक्टेशन से अच्छे आए, 7.6% जो सितंबर तिमाही है, जुलाई टू सितंबर है, जो तिमाही है उसके आंकड़े 7.6 आया। एक्सपेक्टेशन मेरे ख्याल में 7.2 का था, उससे बेहतर है। Very good news for bulls, पहला नंबर। अब आ जाइए दूसरा नंबर, कल क्या क्या था उसका पहले मैं डिटेल कर देता हूँ। ये हो गया जीडीपी, जीडीपी गुड, ठीक है, for bulls not for bears. Exit poll कल क्या था, एग्जिट पोल, एग्जिट पोल ने पूरी तरह से कंफ्यूज किया है।
कहीं कहीं मध्य प्रदेश में क्लीन स्वीप दिखा रहे हैं एक सौ इक्यावन, कुछ कुछ दिखा रहे हैं, वहाँ कांग्रेस एक सौ सैंतीस सीट जीत रही है। तो फिर भी मैं देखता हूँ, तो अगर मैं कल का एक एनालिसिस मेरी तरफ से करूँ तो मुझे लगता है मध्य प्रदेश बीजेपी को जाएगी। ये मुझे लगता है भाई, मैं कुछ इसका जानकार नहीं हूँ बहुत बड़ा, मैंने तो कल जो एग्जिट पोल्स देखे उसके हिसाब से बोल रहा हूँ। मध्य प्रदेश अकेला एक स्टेट है जो बीजेपी रिटेन करेगी, रिटेन करेगी मतलब जो उनका था उन्हीं मिजोरम ना कांग्रेस को जाएगी ना बीजेपी को जाएगी, ये वहाँ की लोकल पार्टी को जा रही है, ठीक है। तो दो स्टेट हो गए मिजोरम। राजस्थान में बोलते हैं कांटे की टक्कर है, लेकिन मुझे लगता है Ashok Gehlot ji will retain Rajasthan, Gehlot. हालांकि टक्कर बहुत कांटे की, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कंफर्म है। तो ये कांग्रेस के खाते में गया, ये सी के खाते में गया, ये बी के खाते में गया बीजेपी, ठीक है, और ये अन्य के खाते में गया, अन्य मतलब लोकल पार्टी एल। तीन हो गए। अब चौथा हो जाता है मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान, छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ भूपेश बघेल जी फिर से बन रहे हैं सीएम, तो ये भी सी को गया कांग्रेस को। और सरप्राइजिंगली तेलंगाना, जहां बीआरएस रूल करती थी, तेलंगाना में बीआरएस का रूल था, तो वो स्टेट इस बार कांग्रेस को क्लीनली दिखा रहा है फुल मेजोरिटी के साथ। तो यहाँ पे कांग्रेस के अगर आप देखोगे तो राजस्थान, हालांकि इसमें neck neck to neck fight है, राजस्थान कांग्रेस रिटेन कर रही है ऐसा लगता है, छत्तीसगढ़ कांग्रेस रिटेन कर रही है, और एक स्टेट ऐड कर रही है तेलंगाना। ये दोनों रिटेन कर रही है, एक स्टेट ऐड कर रही है। बीजेपी अपना एक स्टेट रिटेन कर रही है मध्य प्रदेश, लगता है। उसमें भी कई जगह बीजेपी की हार बता रहे हैं, और कुछ तो बोल रहे हैं कि वहां पे ऑलरेडी बैलेट पेपर खोल दिए गए, उसके वीडियोस भी यूट्यूब में आ रहे हैं, आप देख लीजिए। बहुत सारे अगर आप फेसबुक वगैरह का अपडेट देखोगे तो वहाँ दिख रहा है कि बीजेपी के लोग वहाँ पे पहले से जो बैलेट पेपर से वोटिंग हुई थी उसको पूरा खोल के रख लिया है। ये तो काम ही है बीजेपी का, आपको पता ही है। जिस स्टेट में वो जीतती नहीं है वहाँ पहले वहाँ के जीते हुए एमएलए को खरीद लेती है, ठीक है।
अब देख लीजिए आप, मिजोरम में कहीं बीजेपी नहीं सरकार बना ले। तो ये हो गया एग्जिट पोल। एग्जिट पोल में रूलिंग गवर्नमेंट के लिए कोई खुशखबरी अभी तक मुझे नहीं लग रही है, क्योंकि अगर तेलंगाना एक एडिशनल स्टेट है जहां बीजेपी भी राज नहीं कर रही थी और कांग्रेस भी राज नहीं कर रही थी, वहां बीआरएस राज कर रहा था, उसको कांग्रेस ने लिया है। और कांग्रेस अगर अपने दोनों स्टेट रिटेन करती है तो बीजेपी को बाबा जी का घंटा मिला। ठीक है, अब आ जाइए, ये तो हो गया इसका जीडीपी के आंकड़े और एग्जिट पोल। हालांकि Rajasthan you never know, BJP can clinch, वो बहुत बड़ी विक्ट्री होगी, वो संडे को आपको पता चलेगा। वो मैं भी इतना जानकार नहीं हूँ, सिर्फ मैंने तो जो जितने सारे एग्जिट पोल देखे उसको समराइज करके मैंने दिमाग लगाया, बाकी I am not at all expert of this. ठीक है, अब आ जाते हैं हम लोग डाउ जोन्स पे। कल डाउ जोन्स में एक बहुत बड़ी तेजी हुई। देखिए एक एक करके मैं आज इसलिए समझा रहा हूँ कि पूरा आपका माइंड सेटअप आज मार्केट खुलने से पहले क्लियर रहे। डाउ जोन्स में कल 520 पॉइंट की तेजी हुई और डाउ जोन्स ने कल बावन वीक का हाई बनाया। बावन वीक का हाई बनाया, ऑल टाइम हाई नहीं बनाया, हाँ, 52 वीक का नया हाई बनाया। ठीक है, कल डाउ जोन्स ने बनाया 52 वीक हाई। ठीक है, 520 पॉइंट प्लस। ठीक है, ये अनदर बुल्स के लिए बहुत ही बड़ी खबर, बुल्स के लिए ये वाली खबर भी बहुत बड़ी हो गई। डाउ जोन्स ने कल, हम डाउ जोन्स का लेकिन ऑल टाइम हाई जो है वो अभी भी यहाँ से 1200 पॉइंट के करीब दूर है। ठीक है, कल के हाई से। ठीक है, हमारा ऑल टाइम हाई अब क्योंकि हम कल 133 पे बंद हुए तो महज 80-90 पॉइंट दूर है, 80-90 पॉइंट्स दूर है, क्योंकि हमारा ऑल टाइम हाई बीस दो सौ बाईस है। हमारा इसको चाहे 52 वीक हाई बोल दीजिए, चाहे ऑल टाइम हाई बोल दीजिए, क्योंकि हम डाउ जोन्स से एक कदम आगे चल रहे हैं।
जबकि कल डाउ जोन्स ने 500 पॉइंट की रैली की, उसके बावजूद हम उससे काफ़ी आगे चल रहे हैं, ठीक है। क्योंकि हमारी जीडीपी देखिए आप, क्या ग्रोथ हो रही है यार, लोगों के फिर भी कर्जे बने हुए हैं। मैं तो बीजेपी सरकार से ये पूछता हूँ कि इतना ज़बरदस्त ग्रोथ, इतना ज़बरदस्त आपका फॉरेन पॉलिसी, इंडिया के लोग सारे कर्जे में क्यों हैं? क्योंकि आपने महंगाई कर दी ज़बरदस्त। अब राजस्थान में जीतने के लिए आप साढ़े चार सौ में सिलेंडर देने तैयार हो गए हैं, फिर एक तरफ बोलते हो केजरीवाल जी ऐसे फोकट वाला बांटते हैं। तो मैं बहुत सारे मुद्दे पे, लोकल मुद्दे पे बीजेपी को बिल्कुल भी समर्थन नहीं करता हूँ। हाँ, एक्सटर्नल पे मैं बोलता हूँ वेरी गुड, ठीक है। एक डायलॉग मारती है कि हम लोग तो किसी को मुफ्त नहीं देते, वहाँ साढ़े चार सौ का अनाउंस करती है, तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। अब आ जाइए, ये चार्ट क्लियरली देखिए, अगर हम यहाँ से यहाँ की एक लाइन खींचे तो ये चार्ट बोल रहा है तेजी लगभग पूरी हो गई है। अगर हम यहाँ से यहाँ तक का एक लाइन खींचें और इस लाइन को हम ब्रेकआउट लेवल माने, तो इस लाइन के ऊपर इसको, सॉरी, अरे यार क्या खींच दिया मैं, इस लाइन को मैं उठा के अब अगर इस ब्रेकआउट लेवल के ऊपर ले लूँ तो लगभग टारगेट के पास आ गए, ठीक है। How to analyse the target, ये फॉलिंग ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है, तो ये इतना ब्रेकआउट ऊपर हो सकता है। तो ये लगभग लगभग क्या फिगर दिखा रहा है, बीस दो सौ ग्यारह दिखा रहा है, यहाँ तक निफ्टी दिखा रहा है टारगेट, ठीक है। अब आज के दिन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस क्या रहेगा दोस्तों? आज के दिन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा बीस दो सौ बाईस, जो हमारा ऑल टाइम हाई है, और ये अगर पार कर देता है तो भी बीस तीन सौ इकतीस, आप लिख लीजिए फाइनल रेजिस्टेंस है तीन सौ बत्तीस। इस रेजिस्टेंस के ऊपर मुझे नहीं लगता मार्केट किसी भी हालत में जा सकता है। और आज की क्लोजिंग अगर रेड आ गई, क्योंकि दिसंबर महीने का पहला दिन है, तो ये महीना 50% टाइम तो रेड ही रहेगा बारह चौ पंद्रह तारीख तक। फर्स्ट दिसंबर आज है और सीरीज का पहला दिन भी, अगर आज रेड क्लोजिंग आती है तो ये महीने की चौदह पंद्रह तारीख तक हम रेड ही रहेंगे ओवरऑल। ओवरऑल इसका मतलब नहीं उसमें ग्रीन कैंडल नहीं बनेगी। इसको भी आप फॉर्मूला के तौर पे लिख लीजिए।
और 90 परसेंट में इतने, इतनी सारी मिठाई मिल रही है कि Dow Jones 520 point plus, exit poll के आंकड़े क्लियर हो गए, लेकिन कोई कंफ्यूज रखे हैं, रविवार को ही सारी स्थिति साफ होगी, प्लस जीडीपी के आंकड़े बहुत अच्छे आए, तो इतना मीठा देख के मुझे तो डायबिटीज़ हो जाती है भाई, ठीक है। और एकदम वहाँ पे मामा एक सौ इक्यावन सीट जीत रहा है, कई एग्जिट पोल दिखा रहे हैं। अरे मामा का तो पजामा ढीला था, ये मैं खुद मध्य प्रदेश में देखा था क्योंकि मैं उज्जैन गया था, ठीक है। तो देखिएगा क्या होता है। अब आ जाइए, ये तो हो गया सब कुछ। अब इम्पोर्टेंट आज नई सीरीज स्टार्ट हो रही है, क्रूड ऑयल की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि कल ओपेक की बैठक भी हो गई। ओपेक यानी कि ऑयल प्रोड्यूसर्स एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, है ना, ऑयल प्रोड्यूसिंग एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, ऐसा ही कुछ होता है इसका, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा गूगल में, मुझे इतना याद है। जो एक्सपोर्ट करती है ऑयल प्रोड्यूसर्स, उनकी सबकी मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनी है OPEC, oil producing exporting countries, production exporters countries, ऐसा कुछ। तो ये सब मिलके एक ओपेक बोल के संस्था बनाए। इन्होंने डिसाइड किया था कल, सहमति भी हो गई, नौ lakh barrel, nine lakh barrel per day, nine lakh barrel per day आपका कट होगा, प्रोडक्शन कट। और एक बार क्रूड कल अच्छा भागा, 66.50 के आसपास गया था, लेकिन उसके बाद खबर आई कि ब्राज़ील भी इसमें एंट्री लेगा जनवरी के बाद इस ओपेक, और ब्राज़ील अपनी सप्लाई जारी रखेगा, ऐसा एक अंदेशा है। प्लस कल जो इराक के छोटे, सऊदी अरब के छोटे छोटे देश है, वो लोग रियल में कट करेंगे कि नहीं, इस पे डाउट था, इसलिए क्रूड थोड़ा सा वापस गिर गया बढ़ने के बावजूद, जबकि सहमति भी बन गई। लेकिन मैं फिलहाल अगर आज 75 डॉलर के आसपास डब्ल्यू टी आई चल रहा है, मैं आपको टारगेट दे रहा हूँ क्रूड का 90 डॉलर, स्टॉप लॉस डालिएगा 71 डॉलर पर बैरल। ये अंग्रेज की प्राइस की बता रहा हूँ, ये डब्ल्यू टी आई क्रूड। ब्रेंट को अगर देखना है तो ब्रेंट चल रहा है अभी 80 पॉइंट। ब्रेंट क्रूड जो हम लोग इंपोर्ट करते हैं कच्चा तेल में, ये डब्ल्यू टी आई अलग होता है, ब्रेंट अलग। ये 80 पॉइंट इतना चल रहा है। इसका स्टॉप लॉस अगर आप 75 डालते हो तो ये मुझे 94 के आसपास जाता हुआ दिखता है इसी महीने में। और इसी महीने में एक स्टॉक जरूर चलेगा जिसका नाम है रिलायंस। चाहे मार्केट हज़ार पॉइंट भी गिरेगा तो भी ये चलेगा, लेकिन हम इसको मंडे को पकड़ेंगे क्योंकि संडे का जो एग्जिट रिजल्ट है वो इसमें इन्वॉल्व हो जाए रिजल्ट, ताकि वो टेंशन नहीं रहे कि रिजल्ट के कारण भी रिलायंस को गिराए, वो हो सकता है, ठीक है, या बढ़ाए, जो भी हो। तो इस महीने का मैं क्रूड और रिलायंस दोनों को मैं हीरो मानता हूँ। क्रूड का मेरा बेसिकली सोचना ऐसा है कि आने वाले टाइम विंटर का है और विंटर में हमेशा बाहर डिमांड बनती है, विदेशों में वहाँ बहुत डिमांड बनती है। तो मैं तो क्रूड को यहाँ से सच बताऊँ तो डब्ल्यू टी आई को मैं हंड्रेड देख रहा हूँ जनवरी तक, हंड्रेड, जो कि अभी सेवेंटी फाइव पे, ठीक है। चलिए ये हो गया क्रूड की भी बात। अब आ जाते हैं डाटास पे। कल जबरदस्त आपको दिखा होगा कि एफ I D I का अगर आप कैश फिगर देखोगे कल का, तो एफ I ने कल फाड़ के रख दिया। क्या किया चलिए मैं बताता हूँ। तो आज मैं आपको इतना डिटेल्ड वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपका पूरा माइंडसेट क्लियर रहे, इसलिए ये चेहरे के साथ आता है तो आपको बहुत दिक्कत होती, ठीक है, समझने में। तो मैं आपको एक एक चीज़ दिखा रहा हूँ। अब अगर हम लोग एफ I D S के डाटा देखें तो ये प्लस में आ गए नवंबर में। क्यों आए वो भी समझाऊंगा, लेकिन प्लस में आ गए। तो कल तक का डाटा इसमें अब आठ हज़ार करोड़ प्लस हो गया, यानी कि नवंबर मंथ तक एफ I ने आठ हज़ार दो सौ उन्नीस करोड़ खरीदा है और डी I ने सिर्फ पंद्रह सौ अस्सी करोड़ खरीदा है। तो नवंबर में नेट बायर कौन हो गया? एफ I. क्यों ऐसा हो गया? क्योंकि कल आठ हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ की बाइंग हुई है, जबकि डी I ने कल सात सौ अस्सी करोड़ का सेल किया। अब आप बोलोगे आठ हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ की बाइंग कैसे हो गई सर लास्ट डे? सुन लीजिए, इसमें एम एस सी आई का वन बिलियन डॉलर इंक्लूडेड है। एम एस सी आई एक बिलियन डॉलर तीस नवंबर को इंडियन मार्केट में डालने वाली थी, वन बिलियन डॉलर। अब आप वन बिलियन डॉलर का मतलब होता है, एक बिलियन का मतलब होता है सौ करोड़, है ना, और सौ करोड़ डॉलर का मतलब क्या होता है? मोर देन वन बिलियन, मेरे ख्याल में वन पॉइंट फोर बिलियन, मैं न्यूज़ दिखा देता हूँ। तो ये पूरा का पूरा तो वही फिगर दिख रहा है, ठीक है। तो ये एफ आई की बाइंग रियल में नहीं हुई, समझिएगा आप बात को। हाँ, नवंबर महीने का ये फिगर आ गया, सॉरी, पाँच हज़ार कितने करोड़ में नेट प्लस है नवंबर में, और ये लोग बारह हज़ार करोड़, वो गलत गलत दिखा दिया मैंने। डी I ने बारह हज़ार करोड़ डाले, एफ I ने पाँच हज़ार करोड़ डाले, लेकिन इसके पिछले तीन महीने में एफ I ने पैंसठ हज़ार करोड़ निकाले, और इसके पिछले तीन महीने में इन्होंने सत्तर हज़ार करोड़ डाले डी I ने।
डीआई ने सत्तर हज़ार करोड़ डाले पिछले तीन महीने में, नवंबर को छोड़ दिया तो, और एफ आई ने पैंसठ हज़ार करोड़ निकाले, यानी कि मार्केट में पैसा आया। एफ आई ने इस महीने में छः हज़ार करोड़ के करीब करीब बाइंग किए, इन्होंने बारह, तो यहाँ अठारह हज़ार करोड़ का और सरप्लस हो गया। तो मार्केट को पैसा मिला है, लेकिन क्या ये लोग गधे की औलाद है कि ये लोग इस तरह से सेल करके अब नवंबर में खरीद रहे हैं, जब मार्केट, और कब खरीद रहे? लास्ट डेट को, जब मार्केट सबसे टॉप पे। आज नवंबर सीरीज स्टार्ट हुई तो निफ्टी अठारह आठ सौ सैंतीस का लो बनाया था, उस समय इनके शॉर्ट थे एक लाख बावन हज़ार के आसपास, जो मैंने दिखाया था। और कल इन्होंने ज़बरदस्त बाइंग की, एक लाख पंद्रह हज़ार कॉन्ट्रैक्ट से घट के ये लोग सिर्फ छप्पन हज़ार नेट शॉर्ट रह गए। अभी भी शॉर्ट में है इंडेक्स में, वो भी मैं दिखाऊंगा, पहले मैं ये आपको दिखा दी और इसका रीज़न समझा दिया। एम एस सी आई क्या है, देखिए ये न्यूज़ पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। एम एस सी साला ये क्या ऐसे नहीं चलता। कल 1.45 बिलियन का मैंने देखा था, 1.41 या 45। आप ये न्यूज़ अब अपडेट हो रही है, आप ये चेक कर लीजिएगा। एम एस सी आई ने कल रीबैलेंसिंग थी तो उसमें डालना था सुजलॉन, इंडसइंड बैंक वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये टाइम पास नहीं करता हूँ, सुबह का सबका काम इंपॉर्टेंट है, आप चेक कर लीजिएगा, मैं झूठ बोलता नहीं हूँ, ठीक है। अब आ जाते हैं सबसे इम्पोर्टेंट कि कल एफ आई ने इंडेक्स फ्यूचर में क्यों बाइंग कर ली। तो हम ये सीधा चार्ट देखते हैं। मैं दिसंबर सीरीज के लिए फुल्ली बियरिश हूँ, फुल्ली, भले आज हाई भी ऑल टाइम हाई बना दे, मैं फुल्ली बियरिश हूँ और खुदा की कसम फुल्ली बियरिश रहूँगा जब तक कि मुझे अठारह पाँच सौ के स्तर नहीं दिखे या एक ऐसा लेवल नहीं दिखे जहाँ से मुझे लगे कि यहाँ से बाइंग आ सकती है, तब तक मैं बायर नहीं बनूंगा। मैं भले ही फ्यूचर्स को शॉर्ट करके नहीं खेलूंगा, मैं पुट्स लेके खेलूंगा, थोड़े बहुत पैसे जाएंगे मेरे, नो डाउट। रीज़न आपको मैं सब समझा देता हूँ। एक तो यार ये कितना ढीला है यार, कोई लैपटॉप गिफ्ट कर दो मुझे, एक तो पैसे ही नहीं है।
हाँ ये देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट आपको दिखा रहा हूँ मैं एक एक करके। कल एफ आई देखिए, एफ आई का बुधवार को पोजीशन था एक लाख अट्ठाईस हज़ार शॉर्ट, थर्सडे को घट के एक पंद्रह हो गया था, एक सोलह समझ लीजिए, कल छप्पन हज़ार। तो कल कैश मार्केट में भी ज़बरदस्त, अगर आप उसको चाहे कोई भी बहाने से आई, लेकिन आई तो बहाने बाइंग है ना, तो ये दोनों जगह बायर बन गए आप। हालांकि यहाँ तो अभी भी छप्पन हज़ार शॉर्ट कैरी हो रहे हैं। अब इससे आप लोग क्या सोचेंगे, अरे बहुत बड़ी तेजी आ गई, एफ आई देखो बाइंग की तरफ जा रहा है। इससे इसको अगर अलग तरीके से कैसे इंटरप्रेट करें कि जब नवंबर सीरीज स्टार्ट हुई थी तब ये लोग एक लाख बावन हजार शॉर्ट से स्टार्ट किए थे नवंबर सीरीज, तो इ-, तो इनके पास जगह ही नहीं थी और शॉर्ट मारने की, सुन लीजिएगा। तो ये इनके बाप को वापस निफ्टी को हजार बारह सौ पॉइंट बढ़ने देना पड़ा, क्योंकि इनके पास ऑलरेडी, जब हम लोग, सुनिए, आप किसी शादी में जाते हो, ठीक है, और शादी में सपोज आप छः बजे जा रहे हो शाम को और पाँच बजे आप भरपेट घर पे खाना खा के आ रहे हो, हाँ? तो छः बजे अगर आपको वहाँ पर गुलाब जामुन, रसगुल्ला, चमचम, जो भी आपकी फेवरेट डिशेस, पिज्ज़ा टिज़्ज़ा जो भी आप लोग खाते हो वो दिखे, तो आप कितना खा लोगे, क्योंकि ऑलरेडी आप घर से पाँच बजे खा के आए हो, ठीक है। तो ये लोग घर से खा के गए थे नवंबर सीरीज में, अब यहाँ क्या थोड़ी टट्टी करके जा रहे हैं। कल टट्टी किया इन्होंने, पोटी किया, पोटी। कल ये लोग कोमोड में बैठ के थोड़ा निकाल दिए ताकि जगह रहे, अब शॉट मारेंगे। ये शॉट क्यों मारेंगे, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि भाई साहब कोई आदमी एक बावन की सीरीज से स्टार्ट करता है और सीरीज एक बावन शॉट से स्टार्ट करता है, निफ्टी तेरह सौ पॉइंट ट्रेवल करता है, उसके बावजूद आखिरी दिन तक उसके पास एक सोलह रहते हैं। ये देखिए कल तक इनके पास एक सोलह शॉट थे, तो ये कोई मजाक करने के लिए शॉट नहीं किया हुआ था, याद रखिएगा। सबका बदला लेगा रे तेरा फैजल, याद रखिएगा, ये एफ आई फैजल ऐसा रहेगा, है ना। तो इस बार ये टट्टी करके जा रहे हैं ताकि थोड़ी जगह बना के जा रहे हैं पेट में, ठीक है। इसको ऐसा इंटरप्रेट करिए। दूसरा, इन्होंने क्या चाल खेली कि आपका ध्यान इस पर रहेगा, लेकिन इन्होंने दूसरे डाटाज में गेम खेल दिया। देखिए मेरे जैसा डाटा एनालिसिस कोई का बाप नहीं कर सकता, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, ठीक है। ये दो लाख तिरसठ हज़ार कल तक इनके पास कॉल लॉन्ग थे, ये कॉल लॉन्ग घट के एक लाख चौंसठ हज़ार आ गए, यानी यहाँ एक लाख कॉल रिड्यूस किए अपने। कॉल, कॉल रिड्यूस करने का मतलब हम शॉर्टर हुए, करेक्ट। हालाँकि कॉल इनके पास दो लाख तिरसठ हज़ार थे गुरुवार को, ठीक है, सॉरी बुधवार, बुधवार को मैं यहाँ गलत इंटरप्रेट कर दिया, यहाँ पे भी ये कल गुरुवार का आंकड़ा है, ये मंगल का, ये बुध का, ये गुरु का, ठीक है। तो ये मंगल का था, बुधवार को कल इतने थे, कल घट के आज घट के सिर्फ एक लाख चौंसठ हज़ार लॉन्ग रह गए। अगर नई सीरीज में तेजी करना है इनको तो अपने कॉल एक लाख क्वांटिटी से क्यों घटाएँगे, जबकि यहाँ आप देखो तो इन्होंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं घटाई है फ्यूचर्स में, इंडेक्स फ्यूचर में कितनी घटाई है, हाँ यहाँ पे भी एक लाख घटा दी, एक लाख, लगभग एक लाख, ठीक है, लगभग एक लाख फ्यूचर्स में घटाए तो, लेकिन कॉल ऑप्शन एक लाख बेच दिए, जो इनके पास दो लाख तिरसठ हज़ार थे उसमें से एक लाख घटा लिए। प्लस पुट ऑप्शन इनके पास तीन लाख तेरह हज़ार थे, उसको बढ़ा के तीन तेरह कर दिए, तीन लाख तीन हज़ार थे। प्लस और बड़ी बात, स्टॉक फ्यूचर इनके पास मंगलवार को बानवे हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग थे, बुधवार को एक लाख सैंतीस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग थे, एक लाख सैंतीस हज़ार, वन लाख थर्टी सेवन, और कल घट के सिर्फ सिक्सटी नाइन थाउजेंड रह गए। यहाँ पे अपने फिफ्टी परसेंट स्टॉक फ्यूचर के लॉन्ग काट दिए इन्होंने, एक लाख अड़तीस हज़ार से घट के कल सिक्सटी नाइन सेवन हंड्रेड पे आ गए। तो इन्होंने आपका ध्यान यहाँ रखा कि हम इस बार कम शॉर्ट से जा रहे हैं, लेकिन जा रहे शॉर्ट से ही है ना, हाँ पूरा महीना था ये कवर कर सकते थे अपना, है ना, जब मार्केट तेज हो रहा था। कल एक्सपायरी थी, इनको मजबूरी थी कि अगर हम इत-, फिर से इस शॉर्ट से जाएँगे तो हम बड़े शॉर्ट क्रिएट नहीं कर सकेंगे। और उन्होंने कैश मार्केट की भी कल की जो बाइंग दिखाई, एम एस सी आई की है, वो आपको दिखेगा कि कैश में भी बाइंग में आ गए, ठीक है। प्लस यहाँ अपने कॉल क्यों घटाए जब मैं तेजी कर रहा हूँ, आस्क क्वेश्चन योरसेल्फ। और यहाँ पुट दस हजार से बढ़ाए क्यों? प्लस यहाँ स्टॉक फ्यूचर के जो लॉन्ग थे, लॉन्ग में पोजीशन थी एक लाख अड़तीस हजार लॉन्ग थे, वो घट के एक लाख अड़तीस हजार कल इनके लॉन्ग थे, ठीक है, आज घट के सिक्सटी नाइन सेवन हंड्रेड आ गए। स्टॉक फ्यूचर इतने क्वांटिटी क्यों घटाए एक ही दिन में कल? इंडेक्स कॉल दो लाख तिरसठ हजार थे कल तक इंडेक्स के कॉल्स, ठीक है, वो घट के अब एक लाख चौंसठ हजार रह गए। इंडेक्स पुट इनके पास तीन लाख तीन हजार थे, वो तीन लाख तेरह हजार हो गए। ऐसा क्यों? This shows this December series will be a drastic one, I can tell you. भगवान करे एक बार हम बीस, तीन सौ, चार सौ जाएं, कोई बात नहीं। और मुझे तो ऊपर वाले में विश्वास है बहुत, मुझे अगर वो टूटा तो खाली टूटने के लिए टूटेगा, मुझे बहुत बड़ी तेजी नहीं दिख रही है, ठीक है। आप मुझे एडेमेंट मान लो, कुछ भी मान लो, बट मैं यहाँ सचमुच में एडेमेंट नहीं हूँ। मेरा देखने का नज़रिया कुछ और है। आप ये भी मत सोचिए कि मेरे पास कोई बहुत सारे फ्यूचर शॉर्ट है, कुछ नहीं, ठीक है। तो मैं बायस होके भी नहीं बोल रहा हूँ, रियली में ऐसा ये, ये पिक्चर ऐसा दिखाया जा रहा है। सीरीज में हम टट्टी करके पहले से जा रहे हैं ताकि जगह बन जाए पेट में, ठीक है। खाली पेट जा रहे हैं ताकि हम यहाँ से एक लाख कॉन्ट्रैक्ट खड़े कर सके। और, और अगर आज इनके कॉन्ट्रैक्ट रियल में आज मार्केट बढ़ता है और इनके कॉन्ट्रैक्ट घटते हैं, मतलब शॉर्ट और घटते हैं, तो मैं मानूंगा कि भैया ये लोग रिवर्स तक, मतलब अगर आज मार्केट सपोज 200 पॉइंट प्लस होता है या 100 पॉइंट प्लस होता है और इनके छप्पन हज़ार शॉर्ट से घट के चालीस हज़ार हो जाते हैं, तब कहीं ना कहीं इनका रुझान चेंज भी हो गया होगा, ऐसा भी मैं मान सकता हूँ, ठीक है। लेकिन आज के डाटा तो रात को आएंगे, फिलहाल मैं सिर्फ संभावना पे चल रहा हूँ, मेरे पास और कुछ, और मैं सचमुच में इस लेवल पे आपको बाइंग नहीं दूंगा, नहीं दूंगा। लेवल था 875 का ब्रेकआउट आया उसी समय बाइंग का था, लेकिन उसने अगले दिन ही साला इतना बड़ा तेजी कर दिया। अगर वो घूम के रीटेस्ट करने आता तो हम कहीं ना कहीं वहाँ सपोर्ट लेता तो हम सोचते बाइंग करें, लेकिन वो मौका नहीं दिया। अब ये क्या करेगा, आज का जो भी हाई बनाएगा वहाँ से पहले तो इस लेवल के पास आएगा, आप लिख लो उन्नीस आठ सौ पचहत्तर, इसको तो आप लिख लो, ये आना ही आना है अगले दो से दो से तीन दिन में, अगले दो से तीन ट्रेडिंग डेज में उन्नीस आठ सौ पचहत्तर के आसपास स्पॉट निफ्टी जरूर आएगा। तो मेरा वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया होगा, आठ बज के बाईस मिनट हो गई। तो प्लीज़ अगर पसंद आए तो लाइक करिएगा। जितनी बातें मैंने बोली है पब्लिक को बहुत अपना मानता हूँ, इसलिए सुबह इतना मेहनत करके बना रहा हूँ, ठीक है। मैं आज अपना नाश्ता भी नहीं किया हूँ, जनरली मैं नाश्ता करने के बाद खाना आफ्टर मार्केट खाता हूँ, तो मैंने सोचा आज डिवोशन इसमें करें मैं, ठीक है। तो दैट्स इट, ओवरऑल मैंने सब कुछ कवर कर दिया इसमें, है ना। अब भोलेनाथ जाएंगे, चाहेंगे तो मैं जो बोल रहा हूँ उसको सत्य करके दिखाएंगे, और भोलेनाथ चाहेंगे तो जूते पड़ेंगे अपने को, मतलब जूते मतलब गलत साबित हो जाएंगे।
मैं जब गलत होता हूँ तो मुझे लगता है मैं अपने आप को ही जूते मार लिया। ऑब्वियस है आज तेज तो खुलेगा, आज ऐसा तो नहीं लग रहा कि मंदा खुल जाए, लेकिन आज एक फैक्टर और हम डिनाई नहीं कर सकते, फ्राइडे फैक्टर, क्योंकि एक ये कर्टेल्ड वीक थी। ये वीक में हम मंडे को छुट्टी पे थे, गुरु नानक जी की, की जन्म दिवस के कारण, गुरु नानक जयंती के कारण हम मंडे को छुट्टी पे थे। मंगल, बुध और गुरु, ये तीन दिन में निफ्टी कितना भागा आप खुद सोच लीजिए। उन्नीस सात सौ चौरानवे पे हम लोग क्लोज थे, अब हम बीस एक सौ तैंतीस पे हैं, तीन ट्रेडिंग डेज। और आज आपका वो गिफ्ट निफ्टी ऊपर ही दिखा। अच्छा हाँ, पीसीआर भी अपडेट हो गया होगा, चलिए मैं एक बार पीसीआर भी दिखा देता हूँ आपको। अब पीसीआर नया आ गया, आठ बजे के आसपास अपडेट हो जाता है, तो वो भी देख लेते हैं। Nifty futures PCR money control, चलिए आ गया है नया पीसीआर एक पॉइंट छब्बीस है, तो बहुत भारी नहीं जा रहा, हल्का ही जा रहा है। तेजी तो हो सकती है भाई, ठीक है, जगह तो है तेजी की। Bank Nifty futures PCR money control, ये कितना है, ये क्या हो गया, अरे बाबा, ये भी सीधा वन पॉइंट ज़ीरो टू, अरे बाबा बहुत बड़ी तेजी की जगह बनाया। बैंक निफ्टी का आया है वन पॉइंट ज़ीरो टू और निफ्टी का आया है वन पॉइंट टू सिक्स, दोनों ही। बैंक निफ्टी तो बहुत जगह है ऊपर जाने की। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद।